आप सभी का Home Science Classes में स्वागत है। होम साइंस का महा Practice Set चल रहा है, जिसमें आपको टॉपिक्स वाइज क्वेश्चंस कराए जाते हैं। अभी टेक्सटाइल वस्त्र विज्ञान का चल रहा है, जिसका आज का टॉपिक है वस्त्रों का चयन, देख रेख, संरक्षण और वस्त्रों के मूलभूत सिद्धांतों का। ये आपका आज का टॉपिक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, वी गला इन व्यक्तियों को प्रयोग में लाने से बचना चाहिए। जो वी गला होता है ना, वी शेप में, किन व्यक्तियों को नहीं पहनना चाहिए? तो जो लंबी और पतली गर्दन के जो व्यक्ति होते हैं उनको नहीं पहनना चाहिए, जिससे कि उनका गर्दन और ही लंबा लगता है। सिलाई की मशीन में सुई को सेट करने के चरणों को सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो जो सिलाई मशीन में सुई कैसे फिट करते हैं उसका सही चरण आपको बताना है। तो इसमें सबसे पहला आएगा आपका फ्लाई व्हील को घुमाकर सुई बार को उच्चतम स्तर पर ले जाएँ। ये आपका पहला स्तर हो गया। दूसरा है निडल बार पर थंबा पेंच को ढीला करें। जो निडल बार के ऊपर एक गोल से लगा होता है ना, उसको पहले ढीला करना पड़ता है। फिर दूसरा हो गया। तीसरा है बाएँ हाथ में सुई पकड़े, आपको बाएँ हाथ में सुई पकड़ना तीसरा। फिर चौथा आता है खांचे की ओर सुई की चपटी साइड रखें, चौथा हो गया। पांचवा आपका है निडल क्लैंप द्वारा सुई को डालें। छठा हो गया क्लैंप को टाइट करें। तो ये आपका सुई लगाने का पूरा सही चरण है। कथन अभिकथन है, समान पैटर्न बुने हुए और महिला रेखाओं के लिए प्रयुक्त हो सकता है, तो ये आपका गलत है। इसका कारण है बुने हुए और महिला रेशों के समान गुण होते हैं, तो ये आप दोनों ही आपका गलत है। नेक्स्ट है कथन अभिकथन है, प्रत्यक्ष रंग धोते समय छूट जाता है, तो जो प्रत्यक्ष रंग होता है वो नहीं छूटता है, ठीक है। तो पहला सही है, इसलिए प्रत्यक्ष रंग वाले रेशों पर बाद में धयानन अभिकर्मक का उपचार किया जाता है। दोनों ही सही है आपका। एक मोटी महिला के कपड़े में होना चाहिए, जो मोटी महिलाएँ होती हैं उनके छोटे प्रिंट और अनुप्रस्थ लाइनें होनी चाहिए, जिससे कि वो जो महिला है वो पतली दिखे और मोटी ना दिखे, छोटे प्रिंट होने चाहिए इसमें। फिर कथन अभिकथन आता है, सीवन में स्प्लिट ऊर्ध्वमुखी वृक्क में दिए जाते हैं और उसका कारण है छोटे भाग बड़े भाग के ऊपर पड़ता है, तो दोनों ही आपका सत्य है। प्लाज्मा टेक्नोलॉजी वस्तुओं में निम्नलिखित गुणों का अनुकूलन करती है, तो जो प्लाज्मा टेक्नोलॉजी है वो देखो हाइड्रोफोबिक और यूवी संरक्षण और लॉस से बचाने का कार्य करती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, आप अपने लिए कोट खरीदते हुए महसूस करते हैं कि इसके काज अस्थिर है और टाँकों के बीच में से कटे हुए किनारे बाहर निकल रहे हैं, इसके संभावित कारण क्या हो सकते हैं? तो इसके कारण जो देखने को मिलता है वो है बनाने के बाद कांच को काटा गया हो, ठीक है। दूसरा है गेम की अनुपस्थिति होने के कारण भी हो सकता है और गलत सिलाई बाइट के कारण भी हो सकता है, ये सारे देखने को मिलता है। फिर आज आपको सूची मिलान करना है। ग्रे स्केल में होता है धब्बों का जो धुलाई में स्थिरता धब्बों का, ये आपका धब्बों का परीक्षण और रंग में बदलाव, ठीक है। फिर जेनोन आर्क का क्या मतलब होता है? ये रोशनी स्थिरता के कारण होता है। क्रॉक मीटर इसका होगा रगड़ स्थिरता। तेज बिंदु परीक्षण तो होगा कपड़ों में सुरक्षा। यहाँ भी आपको सूची मिलान करना है, सूची फर्स्ट में दिए गए वर्णों को सूची सेकंड में दिए गए उसके पदों के साथ मिलान करना है। पहला, कुछ मशीनों को सूचना संप्रेषित करने के लिए एक उपकरण की जरूरत होती है, उसे क्या कहते हैं? उसे कंट्रोल कहते हैं। ध्वनि की तीव्रता का मापन करने का किसका यूज होता है? डेसिबल का। और मानव गति एवं उसके शारीरिक पहलुओं का अध्ययन किसके द्वारा होता है? ये यहाँ पूरा नहीं दिया है, यहाँ देखिए बायोकेम, यहाँ पे देख लीजिए पूरा। आ, कुछ मशीनों के लिए एक उपयोग उपकरण इसको कंट्रोल कहते हैं। ध्वनि की तीव्रता मापने को डेसिबल कहते हैं, जिसे डीबी से दर्शाते हैं। मानव गति एवं इसके शारीरिक पहलुओं का अध्ययन करने को बायोकेमिकल्स केमिकल्स कहते हैं। एक प्रणाली की दशा के बारे में सूचना प्रस्तुत करने की एक तकनीक को डिस्प्ले कहते हैं, ठीक है। एक वस्त्र का सबसे प्रबल दृश्य तत्व और दूर से दिखने वाली पहली चीज है वो रूपरेखा कहलाती है। निम्नलिखित के प्रयोग से सिलवट प्रतिरोधी कपड़े पर्यावरण सहयोगी तथा मूल्य प्रभावी बनाए जाते हैं। सिट्रिक एसिड और जाइलिटोस को क्रॉस लिंक करके बनाई जाती है, जिसमें सिलवटें नहीं पड़ती है। रंगीन कपड़ों का अत्यधिक अधिकतम रंग फीका करने वाली किरणें हैं, उसे अल्ट्रावायलेट रेज कहते हैं, जिसमें कपड़ों को रखा जाता है धूप में, तो इसी के कारण कपड़े का रंग फीका हो जाता है। नेक्स्ट है, कपड़े की लंबाई की तरफ ज़्यादा सिकुड़न होती है। तो जो कपड़े की लंबाई होती है उसके आ, क्या कहा जाता है, उस, उसमें सिकुड़न ज़्यादा होती है, तो ऐसा नहीं होता, सिकुड़न होती है तो चारों ओर सिकुड़न देखने को मिलता है। ताने के धागों को लूम पर ही खींचा जाता है, तो आर इसका सही है लेकिन ए गलत है। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में इसका।